हेलो फ्रेंड्स यूर वेलकम टो प्रेपराइज ओनलाइन क्लासेज स्टुडेंट्स हमारा कल कर जो सेशन था वो था नमबर सिस्टम पे आज हम उसी सेशन को कंटिन्यू करने वाले हैं हमने कल आपकी फीडवेक्स पड़ी उसमें कुछ डाउट्स थे आपके जो आज हम कलियर करेंगे उसमें हम प्राइम नमबर्स को दुबारा से पड़ेंगे और साथ ही साथ जो मैंने कल आपको इर्रैशनल और रैशनल नमबर के एक कंसेप्ट बताया था वो थोड़ा मैंने शोर्ट में बताया था तो आज हम रैशनल और इर्रैशनल नमबर्स के कंसेप्ट को थोड़ा डिटेल में करेंगे तो आज का सेशन शुरू करते हैं हम आज का सेशन शुरू करेंगे हम प्राइम नमबर्स से जो हमारे पास अभाजे संख्याएं होती है तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि अभाजे संख्याएं कौन सी संख्याएं होती है अभाजे संख्याएं वो संख्याएं होती है या तो जो खुद से डिवाइड होती है या वो सिर्फ एक से डिवाइड होती है बोलने का मतलब है कि अवाजे संख्या है सिर्फ दो इफेक्टर होते है एक one और एक जो अवाजे संख्या है वो खुद स्पोर्स हमारे पास three एक अवाजे संख्या है तो 3 जो है वो सिर्फ या तो 3 से डिवाइड होती है या 3 डिवाइड होता है सिर्फ 1 से समझ गए? ये तो basic definition थी कि अभाजय संख्या है होती क्या है अब students के वार आपको examiner क्या question पूछता है कि आपको वो एक अभाजय संख्या दे देगा तो आपने कैसे पता लगाना है कि वो संख्या जो अभाजय संख्या है तो हमारे जो mathematician है उन्होंने prime numbers को कैसे define किया है Prime number को उन्होंने define किया है 6N plus 1 और 6N minus 1 या इसको आप ऐसे लिख सकते हैं 6N plus minus 1 इस तरह से कि ये जो संख्या होती है ये अभाजय संख्या है अभाजय संख्या को हम इस form में लिखते हैं अब suppose कि आपको examiner पूछता है कि 283 283 एक अभाजय संख्या है या अभाजय संख्या नहीं है तो आप कैसे पता लगाओगे कि 283 एक अभाजय संख्या है आप क्या करोगे कि suppose यहां से कोई भी एक उठा लोगे जैसे हमने यह उठा लिया 6N-1 6N-1 कि हमने और इसको किसके इकुल कर दिया 283 के इसको हमने 283 के एकुलाइज क्यों रखा क्योंकि मैंने आपको बोला था कि कभी हम अभाजय संख्या को लिखते हैं तो यहां पर यह मन जो माइनिस का है तो दूसरी साइट जाके क्या हो जाएगे यह प्लस का यह आ जाएगा आपका 284 अब आपने क्या करना है किसको आगे ले जाओ यहां पर यहां पर आपके स्कश्वतलियूक्सार अबने क्या सिक्सवतलियूशल टूसरी सिक्स फॉसार त्वड्श त्वन्टिफॉर आपके पास 4 बच गया खिर शेवनाद फॉर्टी तो और आगे क्या संख्या नहीं है तो आपने कहा देखा कि यह 284 जो यह पीस पूरी तरह से विवाजि नहीं हो रहा है अगर यह नंबर जो है एक आपके बस इंटीजर नहीं आता है इसको सॉल्व करने के बाद अगर एक इंटीजर वैल्यू नहीं आती है तो इसका मतलब है कि यह जो 283 है यह एक अवाजय संख्या जो अब नहीं है next हम दुबारा से discuss करेंगे कुछ और examples के साथ जैसे हमारे पास 83 आपने एक नंबर ले लिया 83 आपने एक नंबर ले लिया और examiner ने आपसे क्या पूछा कि 83 जो है वो एक अवाजय संख्या है या नहीं है formula आपने वही लगाया 6n-1 equal to 84 sorry 83 next आपने क्या कि कि 6n को इसी तरफ रहने दिया और 83 में अपने 1 को क्या कर दिया अब आपके बस answer क्या आ गया 84 84 को आपने divide करना है 6 से 6 वंजा 6 6 6 वंजा 6 next 2 बच गया 6 forza अब देखा आपने कि जब हमने इसको solve किया तो हमारे पास जो है वो 84 6 से पूरी तरह से विवाजित हो गया बोलने का मतलब है यह है कि जब हमने इसको solve किया तो हमारे पास एक integer value आ गया एक पूरा अंक आ गया जब इस इस चीज को solve करने के बाद हमारे पास एक पूर्णांक आ जाता है बोलने के मतलब है कि संख्या by q की form में नहीं आनी चाहिए संख्या कहने चाहिए एक integer value एक पूर्णांक आना चाहिए अगर पूर्णांक आ गया है तो इसका क्या मतलब है कि 83 जो है आपका एक प्राइम नं संख्या और अपरी में संख्याएं तो स्टूडेंट्स जब मैं स्कूल में पढ़ता था तो हमारी जो टीचर थी उन्हों हमें क्या बोला कि परी में संख्याएं वह संख्याएं होती है परी में संख्याएं वह संख्याएं होती है जिने पी वाई क्यू की form में लिखते हैं कि परिमेह संक्याओं की definition सिर्फ इतनी कि रहे पी वाई क्यू की फोर में जो भी परिमेह संक्या है उती है अब कुछ टाइम के बाद क्या हुआ कि हमारे पास एक question आया मेरे पास वहाँ पे चार option थे option क्या थे अंडूरूट 4 3 under root 7 और एक था हमारे पास 3.13579 अप्टू सोल ऐसे करके था कुछ भी 4 ओप्शन थे तो question क्या पूछा गया था कि आपने ये बताना है कि इन चारों में से परिमेशंख्याएं कौन सी हैं तो मुझे क्या लगा कि ये ओप्शन जो गलत है क्योंकि मैडम ने हमें क्या बताया है मैडम ने तो हमें बताया है कि परिमेशंख्याएं किस की फोर्म में होती हैं PYQ की फोर्म में होती है लेकिन यहाँ पे तो कोई भी संख्या ऐसी है ऐसी नहीं है यहाँ पे कोई भी ऐसी संख्याएं जो PYQ की फोर्म में हो कि जितने भी integers हैं हमारे पास, integers की value कहां से कहां तक होती है, कि हमारे पास जितने भी integers हैं, जितने भी पूर्णांग हैं, जितने भी पूर्णांग हैं हमारे पास, पूर्णांग कहां से कहां तक होते हैं हमारे पास, minus infinity से लेकि infinity तक, जितनी भी integers value हैं वो सारी की सारी का हैं हमारे पास परिमेश संख्याएं हैं दूसरा कि जितने भी whole numbers हैं whole numbers 0 से लेकि कहां तक जाते हैं infinity तक जितने भी whole numbers हैं वो भी सारे rational numbers हैं जितने भी natural numbers हैं natural number 1 से start होते हैं infinity तक जाते हैं यह सारी चीज़े जो हमने कहां डिसकस की हैं, यह सारी चीज़े डिसकस की हैं हमने पिछले सेशन में, अगर आपने हमारा पहले वाला वीडियो नहीं देखा है, तो प्लीज आप पहले उस वीडियो को देखें, उसके बाद इस वीडियो को देखें, क्योंकि जो यह वीडिय वह दूसरे वीडियो से बिल्कुर relate करता है उसी session का हमने दुवारा से continue किया है तो मुझे क्या पता चला कि जितने भी हमारे पास intizers है वो rational numbers हैं जितने भी मेरे पास whole numbers है वो rational numbers है और जितने भी हमारे पास natural numbers है वो rational number है अब मैडम ने तक्या बोला कि rational number PYQ की form में होते हैं तो क्या ये चीज गलत है बिल्कुल नहीं ये चीज भी बिल्कुल सही है कि rational number PYQ की form में ही होते हैं लेकिन हम लिखते कैसे हैं कि आप से किसी ने पूछा कि minus 3 जो वो rational number है या नहीं है तो minus 3 एक rational number है क्यों कि minus 3 को हम इस form में भी तो लिख सकते हैं है ना होगे आपका PYQ की form minus 3 को हम इस form में भी तो लिख सकते हैं तो ये क्या होगे rational number rational number में मैंने एक चीज और discuss की थी आपके साथ कि Q कमान जो वो कभी भी 0 नहीं होता ठीक है Q कमान कभी भी 0 नहीं होता क्योंकि अगर हम यहां पर किसी number के नीचे 0 लगाते हैं तो हमारे पास answer क्या आता है हमारे पास infinite है इनफेनेight आता है हमारे पास number तो infinite तो कोई number होता नहीं है नेक्स्ट आपने एक चीज क्या की थी कि यह जो Numination है और यह De bruk منator है rational number को कैसे कि rational नमबर का जो Numinator है और जो denominator है जो android है और जो hard है उसका HCF जो हमेशर कहारे न चाहिए one HCF कहारे न चाहिए one next section में हमारा next session होगा अगला session उसमें हम LCM और SCF के बारे में detail से पढ़ेंगे next एक चीज़ और देखेंगे पहला किया देखा आपने ये सारे एक सारे numbers के हैं आपके पास rational numbers है next एक और चीज़ बताता हूँ मैं आपको कि क्या under root 4 under root 9 और under root 16 ना 4 का बर्ग मूल 9 का बर्ग और 16 का बर्ग मूल क्या ये rational numbers है जल्दी से comment section में हमें बताईए कि क्या ये rational numbers है या नहीं है do it fast जल्दी से बताईए मुझे कि ये जो मैंने 3 numbers लिखे हैं यहाँ पर क्या ये rational numbers है या नहीं है I hope कि आपने अपने comments चोब नीचे comment section में डाल दिया होंगे अब हम discuss करते हैं under root 4 command कितना होता है under root 4 command होता है 2 2 क्या एक integer value है 2 क्या है एक natural number है 2 क्या एक whole number है ठीक है तो मैंने क्या बोला था कि जितने भी natural numbers है या जितने भी integers हैं वो सभी के सभी क्या है हमारे पास rational numbers वो सारे सारे क्या है rational numbers है अंडूरूट 9 कमान क्या होता है तीन का एक इंटीजर वैल्यू है बोले का मतलब क्या है कि यह वी एक रैशनल नमबर है जितने भी परफेक्ट स्क्वेर है जितने भी परफेक्ट स्क्वेर है जिसका इंटीजर मान आता है वो सारे के सारे के यह हमारे पास रैशनल नमबर है अब एक और चीजे कि स्पोज कोई नमबर है वो इस फो में है जैसे टू पुइंट फूर वन और उसके उपर के लगा है बार इसका क्या मतलब होता है इस ब बार बार रिपीट हो रहा है और यह कहां तक चलेगा up to infinity तक अगर इस तरह का आपके पास कोई number है तो वो number भी आपके पास क्या होगा rational number होगा ठीक है जैसे rational number में एक चीज़ देख रहे हो आप क्या है ratio रेश्यो देख रहे हो ना तो ratio क्या होती है PYQ ratio क्या होती है PYQ ratio क्या हम और कैसे लिख सकते है P divided by Q ठीक है तो rational number में ही चीपा है कि rational numbers को हम इस form में लिखते हैं ठीक है next यह होगा rational number का अब देखेंगे हम irrational numbers अब देखेंगे हम irrational numbers मैंने आपको rational numbers के बारे में बताया अब जितने भी rational numbers होते हैं वो irrational number नहीं होते अब हमें क्या बताया गया madam ने कि हमारी जिख स्कूल की teacher थे उसने मुझे क्या बताया कि जितने भी नमबर जो है वो अंडरूट की form में आते हैं अंडरूट फोर्म ठीक है अंडरूट की form में जितने भी numbers आते हैं उसरह irrational numbers है और मैंने भी मान लिया अगर मैं उस बात को मानता हूँ तो उस हिसाब से under root 4 जो है वो एक irrational number होना चाहिए लेकिन under root 4 तो एक rational number है ठीक है अब under root में भी कौन से ऐसे numbers होते हैं जो irrational numbers है under root में कौन से ऐसे numbers होते हैं जो irrational numbers है जैसे 2 2 क्या है एक perfect square root नहीं है 2 की value कितनी होती है हमारे पास 1.4142 एंड आप टू सोवन कुछ भी है ठीक है अब मैंने आपके चीज यहां पर बताई थी जैसे इसकी value ऐसे होती 2.414141 या ऐसे होती है इसकी value 1.412412 412 तब तो क्या होता यह एक rational number होता है लेकिन यह value इस तरह से यह ना इससे आगे भी कैसे चलता है हमारे पास 1.3.5 इस तरह से चलता है तो यह क्या एक इर्राशनल number है जितने भी non-perfect परफेक्ट ने बता रहा हुँ है जितने भी non-perfect square roots है वो सारे irrational numbers होते next आता हमारे पास under root 3 under root 3 क्या है under root 3 क्या है नॉन perfect है perfect है तो यह भी एकallr action Numbers ने एक चीज और बतातों को अब में आपको अश्वर्च णट एट यह यहां थी रूट है और यह क्या हमारे पास क्यूंद अडूरोटी बैल्यव क्या ती है हमारे पास टू अंडरूट टू यहीं आती है अंडरूट टू की वैल्यू तो एक तरह से क्या है यह एक नोन परफेक्ट स्क्वेर रूट है ना अंडरूट एट क्या एक नोन परफेक्ट स्क्वेर रूट है तो यह क्या है यह एक इर्रैशनल नंबर है कौन सा नंबर है यह एक इर्रै क्या एक irrational number है और under root 8 का जो к्योव root है वो क्या एक rational number है ठीक है तो I hope कि आपका rational और irrational numbers का concept है वो clear हो गए होगा अब हम कुछ mcq करेंगे वहां पर हम rachel और irrational numbers के concept को और भी ज्यादा जो हो clarify करेंगे next doubt session खत्म हो गया आज का next कल हमने पढ़ा था कि divisibility की हम जांच कैसे करते हैं या विभाज्यता की जांच कैसे करते हैं या test divisibility को कैसे test करते हैं तो कल क्या हुआ था कि मैंने आप से एक से छे तक discuss की थे और उसके बाद मैं साथ से discuss करना भूल गया था है ना साथ से मैं जो था आप से discuss करना भूल गया था और उसके बाद मैं पहुंच गया था सीधे 8 पर ठीक है तो एक से 6 तक और 8 तक जो हमने numbers की divisibility check कर ली है पिछले व कि 7 की divisibility को कैसे check करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे पास कोई संक्या है वो साथ से पूरी तरह से divide हो जाती है जैसे simple से हम लेते हैं तो 14 है 14 तो हमको बता है कि 7 टूस अगया होता है 14 14 है कैसी संक्या है जो साथ से divide हो जाती है देकि suppose आपके पास कोई बड़ी संक्य तो आप कैसे जो है वो define करोगे या कैसे बताओगे कि वो साथ से विवाजित हो जाती है एक्जाम्पल से करेंगे हम यह एक इक्जाम्पल है हमारे पास इस इक्जाम्पल में क्या हमारे पास कोई पूजी आगया 732 736 यह आपके पास एक संख्या दी गई हमें और एक्जामिनर क्या पूछता है कि आपने क्या पता लगाना है कि क्या यह संख्या जो है साथ से पूर्ण तया विवाजित होती है या नहीं तो simple सा trick है आपने क्या करना है जो once place पे number है जो एकाई के अंक पे number है उसको आपने double कर देना है 6 का double कितना होगा 6 to the 12 ठीक है क्या कर देना आपने इसको multiply कर देना है 2 से इस number को 2 से multiply कर दिया कितना आ गया 12 अब आपने क्या करना है इस 12 को यहां से minus कर देना है 12 को क्या कर दिया आपने 73 में से minus कर दिया 12 को जब आपने 73 में से minus किया तो हमारे पास क्या है 73-2, 1, 7-1 is 61, तो अब आप देखिए कि 61 जो वह 7 की टेबल में आता है, नहीं आता, 7-7s are 49, 7-8s are 56, 7-9s अक्ने हो जाते हैं 63, 61 जो वह 7 से डिवाइड नहीं होता, इसका क्या मतलब है कि 7-36 वी ज्वीजुव वह 7 से डिवाइड नहीं होगा, यह तो हमने 7 की divisibility चेक कर ली, अब हम divisibility चेक करते हैं 9 की, 9 की divisibility को कैसे चेक करते हैं, कोई नमबर जो वो 9 से पूरी तरह से divide हो रहा है, हमें कैसे पता चलेगा, कि कोई नमबर ऐसा नमबर है हमारे पास, जो 9 से पूरी तरह से divide हो रहा है, कैसे पता चलेगा हमें, तो जैसे म फिसमभर है महार पास 36791 ए फिसे करते है कहीं हम प्रस कहते हैं इन सबीकर गुंहें है हेना जितने भी लिगंप से 1234 56 हैं इसेख नंबर में कितने डिजट हैं सीग हम पहलों करते हैं ये लग अनसर आया वो ठ्री से डिवाइट हो रहा कि इनका हम सम करते हैं ठीक है और अगर वो सम जो है वो 9 से डिवाइड हो रहा है जैसे इसको हम करते हैं 6 और 3 9 9 & 7 9 & 7 9 & 7 कितने होते हैं हमारे पास 16 16 & 9 25 25 & 2 27 25 & 28 यह क्या आगए 28 क्या 28 जो वो 9 से विवाजित होता है 28 जो वो 9 से विवाजित नहीं होता है ठीक है 25 जो 9 से विवाजित नहीं होता है तो यह क्या हमारे पास एक तो यह वहला नंबर भी जो 9 से विवाजित नहीं होता है तो इसका मतलब है कि यह नंबर भी 9 से विवाजित नहीं होगा ठीक है अब स्पोर्ज हमने एक नंबर ले लिए आपके पास यही नंबर ले लिए हमें 367812 यह को यह आपने एक और नंबर ले लिया इसकी डिविजिबिल्टी चेक करते हैं हम ना इन से तो 9 से डिविजिबिल्टी कैसे चेक करेंगे 6 and 3 9, 9 and 7, 16, 16 and 8, 24, 25 and 27, 27 अघ्या है, है ना इन 6 के 6 लिजिट को हमने कहा किए add किया एडिशन कहीआ है 매ँँआटे पास 27 जो क्वाइड से और ले लिए है और नंबर ले नहीं होगा और यह किन नंबर ले नहीं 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 नंबर जो बीस harass है तो ऐसे हमने चेक की 9 की divisibility अब next 9 के बाद क्या आता है हमारे पास 10 9 के बाद क्या आता है हमारे पास 10 तो 10 की divisibility चेक करने के एक इत्रीका कि अगर किसी संख्या के अंत में 0 है किसी संख्या का जो unit digit है वो 0 है तो वो number जो 10 से पूरी तरह से divide हो जाता है यह तो simple से टरीक है सबको पता होगा next हम discuss करेंगे 11 से 11 से हम divisibility कैसे चेक करते है कि कोई number है 11 से पूरी तरह से भिवाजित हो रहा है वो divisibility हम कैसे चेक करेंगे उसका एक simple से तरीक है जैसे 121 number है सबको पता कि 11 का square जो 121 होता है लेकिन divisibility यह से चेक करते है हम करेंगे कि जो संख्या कौन सी प्लेस पे है औढ़ प्लेस पे है पहली यह ओड बहुत है इनको हम फ्लस करदेंगे ऑड औड है इनको लिए इसको one plus one two और इसमें से माइस कर देंगे हम संख्यावले को ठीक है दूसरा क्या सम है, तीसरे प्लेस पे, पांच में प्लेस पे, साथ में प्लेस पे, नोमें प्लेस पे, पहला, तीसरा, साथ मा, नोमा, उनको आपने प्लस करना है, फिर दूसरा, चोथा, चट्था और आठ मा, उनको प्लस करना है, फिर जो आता है ना, आपके बस उसको क्या क समझेंगे हम, 374123, यह हमारे पास कोई बड़ा नंबर है, अब आपको एक्जामिनेर पूछता है कि क्या ये नंबर जो है वो 11 से विवाजित होता है, यह नहीं, या एक्जामिनेर आपको क्या देगा, बड़ा जाती है, तो चेक करने का तरीका आपको पता है, आपने 3, और नंबर, 1, और नंबर, ठीक है, पहला तीसर और सात्मर, तीन और एक, तीन और एक देखेंगे, दो और चार, छे, empowered नो, इनका ऑंतर कितना आगया है मेरे पास्थ, दो, ना समझ आ रहा है ना कि जो old place पे values हैं उनको add करना है, और जो even place पे values हैं उनको add करना है, और उनका अगर जो difference है वो आपका 0 आता है, तब तो number 11 से पूरी तरह से divide हो जाता है, और अगर 0 नहीं आता है, तो इसका कह मतलब है कि ये पूरी की पूरी संक्य है, जो अगर 11 से भी वाजित नहीं होती है, simple is a trick है, ठीक है, the divisalty हम 11 तक ही करेंगे, next, हम कुछ चीज़े पढ़ेंगे, जैसे sum of first and natural numbers, जी n natural numbers, numbers आपके बस कितने भी हो सकते हैं, 15, 16, 17, 18, लेकिन first and, first and मतलब एक से लेके कितने तक ठीक है, तो first and natural numbers का योग कितना होता है, आपने क्या पढ़ा था, कि n plus 1 divided by 2, यह formula आपने कहां पर पढ़ा था, average में, कि n natural numbers की average कैसे निकालते हम, n natural numbers की औसत कैसे निकालते हम, इस formula से, अब मैंने आपको बताया थी कि अगर आपको numbers की औसत दी वही है, number का average दिया है, तो हम number का sum कैसे निकालते हैं, है, number का sum कैसे निकालते हैं, अगर हमको average दिया, हम क्या करते हैं, कि उस average को उन number से क्या कर देते हैं, multiply कर देते हैं, तो numbers कितने हैं, हमारे पास n, n numbers हैं, यह n numbers की average है, sum कैसे निकालेगा, जब हम n को इस average से multiply कर देंगे, तो यह formula बच जाता है, sum of first and natural numbers, ठीक है, अब आपको examiner क्या बोलता है, कि examiner आपको इस तरह के question दे जाता है, कि 1 plus 2 plus 3 and up to so on 50, यह कितनी natural numbers हैं, 50 natural numbers हैं, 1, 2, 3, 4, up to 50, अब examiner क्या बोलता है आपको, कि इन numbers का आप sum निकालिए, तो जिन्हें यह formula पता नहीं है, यह जिन्हें यह concept पता नहीं है, वो इस question को कैसे solve करेंगे, कि 1 से 50 तक सारे सारे number लिखेंगे, फिर उनको 1 by 1 क्या करेंगे, add करेंगे, तो यह चीज़ क्या हो जाती है, काफी time consuming हो जाती है, लेकिन हमको क्या करना है, time को save करना है, exam में हमारे पास इतना time नहीं है, कि हम एक question के उपर 3 या 4 मिनिट जो है, वो spend कर सकें, ठीके, तो अगर जिन्होंने इस concept को पढ़ा है, या जिन्हें ये concept पता है, वो क्या करेगा, कि वो देखेगा कि हमारे पास total संख्यां कितनी है, पचास है, तो वो simple formula लगा देगा, वो total संख्यां कितनी है, पचास है, next क्या जागा, पचास प्लस एक, 51, divided by 2, 2 से वो simple से multiply कर देगा, 25 और, 25 और, इकुंजा को multiply करके, जो answer आएगा, वो क्या है, इसका योग हो जाएगा, multiply करते हैं, मैंने आपको multiplication के एक तरीका बताया था कि, अगर हमारे पास कोई 2 डिजिट की संख्या है, न, 2 डिजिट का कोई number है, तो उनको एक line में हम कैसे multiply कर देख सकते हैं, 5, 1, 5, cross में करेंगे, 5, 5, 25, 25, 25, and 2, 27, 5, 5, 27, 2 के बच गया हमारे पास, carry, 5, 2, 10, 10, 2, 12, तो यह इस cancer आगया, फटाक से answer आगया, अगर आपको concept पता है, तो अगर concept पता नहीं है, तो आप 4-5 मिनिट लगा दूगे, इस question को solve करने के लिए, next, next आपके पास आता है कि, अगर हमारे पास first and even numbers है, even numbers क्यों होते हैं, 24, 24, 6, 8, even numbers होते हैं, अगर हमारे पास first and even numbers है, तो उनका हम क्या है, sum कैसे निकालेंगे, average में क्या पढ़ हैं, हम n से multiply करते हैं, यह concept मैंने को पीछले question में बताया ना, कि average से sum कैसे निकालते हैं, यह formula आगया, even numbers का, ठीक है, कि आपको पहली जो है वो, n even numbers का formula निकालना है, तो इस formula से आप निकाल सकते हो, next है, पहली odd, odd का क्या था, कि odd numbers का average कैसे निकालते थे, n से, हैंना, कि पहल पहली, n odd numbers का average कितना आता है, n, तो उनका योग क्या होगा, sum कैसे निकलेगा, sum कैसे निकलेगा, n को जब हम n से multiply कर देंगे, average को जब हम total number से multiply कर देंगे, कितना आ गया है, n का square, concept clear है, okay, next, sum of squares of first n natural numbers, कि squares हैं, जैसे ऐसे हैं natural number के square, 1 plus 2 का square, plus 3 का square, and up to so on, 10 का square, हैना, इस तरह के आपको squares दिये हुए है, इस तरह के आपको examiner question देते हैं, तो आपको बोलता है कि आपने इनका sum निकालना है, हैना, तो अगर आपको तरीका पता नहीं है, concept पता नहीं है, concept अभी हम discuss करेंगे, अ n into n plus 1, 2 n plus 1, divided by 6, ठीक है, ये concept, ये formula याद रखने हैं, आपने, पहले n natural numbers के square का अगर आपने क्या निकालना है, योग निकालना है, या बोल सकते हैं कि पहली n प्राकृतिक संख्याओं के बर्गों का अगर आपको योग निकालना है, तो आप ये formula यूज कर सकते हैं, इस स related, हम question आपके, इस related question करेंगे, हम आगे MCQs में, next, next, अब हम कुछ question discuss करते हैं, इसी से related, जिन्नोंने हमारा कल का session नहीं देखा है, वो please मैं आपको बार-बार बोला हूँ कि उस session को आप देखिए, अगर आपको वो session समझ आ गया है, तो उसके बाद ही आप इन questions को solve कर सकते Because, आज का जिए session है, वो कल के session से क्या है, related है, ठीक है, तो जिन्नोंने भी कल का session नहीं देखा है, उनसे मैं बार-बार request कर रहा हूँ कि वो पहले जाके कल का session देखें, उसके बाद ही वो इसी session को देखें, question को solve करते हैं, question में क्या है, कि आपके पास एक संख्या दी गई है 3, 4, 7, 2, 3, 1, ये एक संख्या दी गई, आपको बोलाए कि इसका जो स्थानी अमान है और जाती अमान है उसका अंतर निकालना है, मैंने आपको पहले भी बोला थे कि स्थानी अमान कैसे निकालते हैं, कि आपके पास ये number है, 3, 4, 7, 2, 1, 3, 4, 7, 2, 3, 1 है, ये आपके पास ए निकालते हैं, आपने देखना कि number कौन से place पर है, once place, tenth place, hundred place, thousand place, या हिंदी वाले बोल सकते हैं कि इकाई, दहाई, सैंक्रा और हजार, तो आपने करना है, साथ को हजार से डिवार, multiple है करते हैं, 7 की place value कितने आगी, 7,000, 7 की place value कितने आगी, 7, तो इनका अंतर कैसे निकालेंगे हम, 7, 0, 0, 0, divided by 7, समझे, यहां से हमने वो ले लिया, तो यहां 10 हो गया, यहां 9, यहां 9, सिंपल तरीके से बता रहा हूं, जैसे करते हैं, 10-7, 3, 9 का 9, 9 का 9, और यहां पर क्या आगया था, 6, 6, 6, 6, 9, 9, 3, option B, जो आपका right option, next question पर चलते हैं, I hope कि यह question आपको समझ आ गया होगा, next question है, find the prime numbers between 0 to 50, कल के session में मैंने आपको बताया था कि prime numbers को हम कैसे जो है, prime number का कैसा पता कर सकते हैं, कि 0 से 50 के बीच में कितनी संक्या है, एक चीज़ मैंने आपको बताई थी, कि 1 से 100 के बीच में कितनी है, 25, यह चीज मैंने आपके साथ कल discuss की थी, कि 1 से 100 के बीच में कितनी prime numbers है, या 1 से 100 के बीच में कितनी है, भाजे संक्या है, हमारे पास, 25, एक चीज़ मैंने और discuss की थी आपके साथ, कि 1 से 25 के बीच में कितनी है, count करके भी दिखाया थी, मैंने आपको क्या पूछा गया है। कि 0-50 के बीच में यतनी प्राइम नम्बर्ण आते हैं। तो 0-30 की 10-待ってंद नमबर जाएंगे तो 0-50 वी नोऔर कि just doors the 29 let 0025ौए कि इतनी होगी ये एक question है, इसमें बोला है कि 87 एक number है, इसमें आपके कितने prime factors हैं, 87 के अपने prime factors निकालने हैं, prime factors क्या होते हैं, अभाज्य गुनन घंड, ऐसे गुनन घंड जो एक अभाज्य संक्या हो, तो 87 के prime factors क्या होते हैं, जल्दी से बताईए, पहले तो आप ये देखी कि 87 एक prime number है या नहीं है, 87 एक prime number है या नहीं है, इसको आप ऐसे कर सकते हैं, 8 plus 7 15, 15 3 से divide हो जाता है, 3 से divide हो गया, मतलब ये एक prime number नहीं है, तो 87 एक prime number नहीं है, लेकिन आपने बताना है कि 87 के अंदर कितने अवाज्य गुनन घंड है, 87 के अंदर 3 अवाज्य गुनन घंड है, 29 3 कितने होते हैं 57, 29 भी एक prime number है, 3 भी एक prime number है, तो कितने वाजे गुणन खंड आगे हैं हमारे पास एक दो तो option A जो है वो हमारे पास right answer है for example, एक और example देखते हैं हमारे आपको बोला कि 27 एक number है इसके अंदर कितने वाजे गुणन खंड है 27 को तोड़के कैसे लिख सकते हैं 3 into 3 into 3 अब आपने देखना है कि ये जो गुणन खंड आएं आपके ये गुणन खंड जो सारे वाजे संख हैं है या नहीं है ये आपने देखना है कि जितने भी आपके जो factors आएं है ये सारे एक सारे factor prime number है या नहीं है 3 जो है वो ये prime number है तो 27 में कितने अभाज्य गुननखंड आगे आपके पास? 3 अभाज्य गुननखंड निकालने का ये तरीका है कैसे निकालते हैं अभाज्य गुननखंड और ये question जो है पतवारी के paper में पूछा गया question है Next How many times digit 9 comes between numbers 1 to 100 कि 1 से 100 के बीच में जो 9 है वो कितनी बार आता है है ना count करना आपने 1 से 10 के बीच में 9 कितनी बार आता है एक बार ठीक है 1 से 20 sorry 11 से 20 के बीच में कितनी बार आता है एक बार 21 से 20 के बीच में कितनी बार आता है एक बार है ना 1 से 10 के बीच में एक बार 11 से 20 के बीच में एक बार 31 से 20 के बीच में 31 से 40 के बीच में एक बार 41 से 50 के बीच में एक बार 51 से लेके 69 के बीच में एक बार बेसिक मेंतर से बता रहा हूं है 61 से लेके 70 तक एक बार किस में आता है 69 में उसके बाद 71 से लेके 80 तक एक बार 80 से लेकि 81 से लेकि 90 तक कितनी बार आता है दो बार कैसे आता है एक 89 में आता है और दूसरा किसमें आता है 90 में उसके बार नेक्स्ट 91 से लेकि 100 के बीच में कितनी बार आता है 10 टाइमस 10 टाइमस आता है ना 91 से लेकि 98 तक 8 टाइमस और 99 में 2 टाइमस 10 टाइमस काउंट कीजिए 10 12 13 14 15 16 17 18 19 तो आंसर के आगे आपके बास C 19 ठीक है एक से 100 के बीच में 9 कितनी बार आता है नेस बार नेक्स्ट आपके पास एक क्वेश्चन है कि आपको क्या करना है कि वैल्यू फाइंड आउट करनी है इसकी 21, 22, 23, 25 यह एक सीरीज है कहां तक है 21 से लेके 100 तक 21 से लेके 100 तक एक सीरीज है आपने कहा करना है कि इसकी value find out करनी है तो जल्दी से इसकी value find out कीजिए जिन्होंने natural numbers के बारे में पढ़ा है क्विक 30 सेकिंड के इंदर इसका answer आजाना चाहिए आपने अपने answer को comment section में डाल देने हैं 30 सेकिंड के इंदर इसका answer आपके पास आजाना चाहिए I hope कि आपने question solve कर लिया होगा अब हम एक बार चेक करते हैं कि देखिए आपके बास क्या है पहला number कितना है 21 है और last number कितना है 100 है लेकिन हमने क्या पढ़ा है हमने formula क्या पढ़ा है कि first n natural number का formula पढ़ा है तो first n natural कहां से start होने थे 1 से लेके 100 लेकिन examiner ने तो आपको 21 से 100 दे है अब क्या करेंगे हम है ना formula तो हमने पढ़ा first n का मतलब एक से 100 का formula पढ़ा है हमने तो examiner ने क्या कि वन से ना start करके आपको 21 से दे दिए तो अब हम इस चीज को कैसे find out करेंगे इस चीज को हम कैसे find out करेंगे वह देखते हैं सबसे पहले तो आपने वहीं से चलना है कि आ तो 100 natural number का sum कितना होगा 100 multiply by 101 divided by 2 50 से हो गया ठीक है तो यह क्या आगे हमारे पास यह को जब solve किया तो 5 बंजा 5 और एक 0 है ना 5050 यह कितने का आ गया 100 का अब कुछ student जो है वो n natural number का निकालेंगे और यह अगर answer आ गया तो वो क्या करेंगे ए पे टिक लगा देंगे और question क्या हो जाएगा आपका गलत क्यूंकि हम से क्या पूछा गया है 21 से आगे वाले हमने निकाल लिए पहले 100 पहले 100 निकाल लिए हमने लेकिन हमको 20 नहीं चाहिए पहले 20 हमें नहीं चाहिए तो पहले 20 का निकाल लिए पहले 20 का क्याएगा 20 कुना 21 divided by 2 10 21 10 210 यह ना यह निकाली हमने पहले 20 के जो हमें नहीं चाहिए और यह 20 के आगे वाले के यह जो हम पूरे 100 के निकाली हमने यह निकाली है पहले 20 के अब हमको पहले 20 के नहीं च चाहिए तो गठा दीजिए यहां से कितना गया जीरो फूर एट फूर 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 जीरो ऑप्शन भी राइट अंसर है तो जिसने भी फूर फूर जीरो अंसर निकाला है उसका अंसर बिल्कुल सही है कॉंसेफ्ट वही है कि आपको एन नेच्रल नंबर का फूर्मूला पता है आपने क्या किया पहले सो का निकाल लिया फिर आपने क्या किया कि बीस का निकाल लिया अब आपको क्या दिए कि 21 से तो बीस का तो आपको चाहिए नहीं तो सो में से आपने क्या कर दिया जो बीस का स क्या पिछला कोश्चन वैसे ही होगा है लेकिन होगा कैसे ही यह कुश्चन कि कि आपने क्या करना है कि आपने formula तो पड़ा कि first and natural numbers के square का formula पड़ा है तरीका वही है आपने क्या करना है कि पहले 20 पहले 20 n natural numbers के squares का आपने क्या निकाल लेना है sum निकाल लेना है उसके बाद आपको 4 से पहले वाले नहीं चाहिए तो आपने क्या करना है कि पहले चार जो natural numbers हैं उनके j hayır जो squares हैं उनका क्या निका लेना sum फिर आपने करना है total में से तो माइनिस कर देना तो वह आपके पस अंसर आजागा देखते हैं करते हैं कितने नंबर है वह होगा है 20, formula के है हमारे पास n, n plus 1, 2 n plus 1, divided by 6, यह formula है, formula apply करेंगे हम, n के हमारे पास 20, n plus 1 कितना हो जाएगा, 21, 2 n plus 1 कितना हो जाएगा, 20 और 2, 40, 40 और 1, 41, divided by 6, 6 से divide करेंगे, 32, 6, n से यह divide हो गया, 3 और 3, कितना हो गया आपके पास, 10 गुणा 7 गुणा 41, 10 और 7 को कहरेंगे, 70, 70 को हम क्या करेंगे, 41 से multiply करेंगे, sorry, 41 से क्या किया है, हमने 70 को multiply कर दिया, यहाँ पे 0 आ गया, 7 बंजा 7, 2, 8, 7, 0, आपके पास क्या गया है, हमें, 28, 70, अब next क्या करना आपने, पहले 4 का निकालना है, तो पहले 4 का कितना आ जाएगा, आपके पास, 4 है, आपके पास 4, formula ही ही लगाना है, multiply by 5, 8 और 8 और 9, divide कर दिया, आपने 2, 6 से, या गया 2, या गया 3, 3, 3 जा 9, 5, 3 जा 15, 15 और 2, 30, तो आपने क्या करना है, यहां से 30 को minus कर देना है, मैंने आपको बोला था कि आपने क्या करना, पहले 20 का निकाल लिया, उसके बाद आपको 4 से पहले वाले का नहीं चाहिए, तो उसका निकाल लिया आपने, और उसको क्या कर दिया, अंसर क्या जाएगा बास, 0, 4, 2, 8, 2, 8, 4, 0, जिसका भी एंसर 2, 8, 4, 0 आया है, उनका अंसर क्या है, सही है, नेक्स्ट, नेक्स्ट फच्चन है मारे पास, टिक तक क्रेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन पर निशान लगा है, आपको 4 स्टेटमेंट दी है, आपने बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट जो वो सही है, अगर से कमेंट बोक्स में अंसर कीजिए कि क्या ये स्टेटमेंट सही है, और प्राइम नंबर्स और और नंबर्स, क्विक, जल्दी से अपने रिपलाइज जो है, वो कमेंट सेक्शन में डाल दें कि क्या और प्राइम नंबर्स और और नंबर्स, ओके हम डिसकस करते हैं, कि क्य सारे एक सारे प्राइम नंबर जो ओड नंबर हैं बिल्कुल नहीं सबसे चोटा प्राइम नंबर क्या है टू गया एक इवन नंबर है तो यहां पर यह स्टेटमेंट गलत हो जाती है है यहां पर स्टेटमेंट गलत हो जाती कि सारे एक सारे प्राइम नंबर जो ओड नंबर नहीं है तूइ एक ऐसा नंबर है जो प्राइम नंबर है और क्या है इवन संक्या या इवन नंबर है नेक्सट है all Integrees are rational numbers के सारी के सारी इंटीजर जो बर rational numbers के बारे में आपने पड़ा पीछे Integrees क्या होते हैं मायन इंफिनिटी से लेगे प्लस इंफिनिटी दक और मैंने आपको क्या पताया था कि जितने बी इंटीजर नंबर हैं जितने भी होल नंबर है जितने भी निच्रूल नंबर है वो सारे एक सारे क्या होत दिया हमारे पास rational number, तो option B जो है वो आपका correct option हो जाएगा आगे भी हम check करते हैं कि all odd numbers are prime numbers क्या सारे के सारे odd number जो है क्या सारी के सारे bishop संखे हैं, जो वो अवाजे संखे हैं जी नहीं 9,1 जो है वो odd number है लेकिन ये एक अवाजे संखे नहीं है 15 एक odd number है लेकिन वो एक अवाजे संखे हैं नहीं है, तो सारे एक सारे odd number जो है वो अवाजे संखे हैं नहीं है तो इसलिए ये statement भी गलत होगी और ये तो चलो गलत ही है next, last question है आज का ये find the value of 1 plus minus 2, एक series दी आपको natural number की series, लेकिन series आपको दी कैसे है, आपको एक number positive दिए एक number negative दिया है, एक positive है एक negative है, तो इस तरह की question भी हम कैसे attempt करते हैं अब देखना है कि, आप नहीं है देखा कि 1 से 50 के बीच में कितने odd numbers हैं, और कितने even numbers एक से 50 के बीच में कितने odd numbers आएंगे मारे पास 25 और odd even number भी 25 आएंगे और नमबर भी 25 आएंगे अब मैंने आपको formula बताया था कि और नमबर का हम sum कैसे निकालते हैं और नमबर का sum कैसे निकालते हैं एन का स्कुए अन्हें नेक्स हमारे पास negative numbers है जो even numbers हैं वो सारे सारे negative numbers है जब हम उनको add करेंगे तो उनका sum भी क्या आएगा negative तो even नम्बर का सम क्या से निकालते हैं एन इंटू एन प्लस वन इनका सम क्या आएगा बास नेगटिव इसका क्या एगा पोजिटिव था हमने क्या गए इसको माइनस कर लिया है यह आपके पास एक फॉर्मूला बन गया अब आपने सिर्फ वैल्यूज रखनी है यहां पर 25 का स्क स्वेर्स के बारे में भी पढ़ेंगे नेक्स 25 इंटू 26 होता है मारे पास 650 ठीक है तो आंसर के आगे आपके पास माइनस 25 ऑप्शन सी जो आपके पास वह और करेक्ट अंसर है तो कल का जो हमारा सेशन रहेगा वह फिर से नंबर सिस्टम कहीं रहेगा और कल के सेशन में कु और HCF का महतव समावर्तक और लगुत्तम समावर्तक ठीक है तो आज का सेशन हम यहीं पर खतम करते हैं और जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नेक्स्ट अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग हैं तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक कीजिए अपने फीडवेक जो हमारी वीडियो अपने क्या आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है ओके थैंक्यू